जिसका आज सब्जी बनेगा बड़ा अच्छा लगता है खाने मां और यह जो है इसका साइज बनाना कम से कम तीन से चार जिंगली फना है बुड़ मॉनिंग देस्तों वहला दोस्तों आप लोग कैसे हो अच्छे ही होंगे तो चलिए मैं बहुत दिन पहले कुछ दिन पहले पहले जिंगली का जो बीज था उसे मैंने बोया था यहां पर ताकि भरावरा सब्जी मिल सके तो चलिए आज वह दिन आ गया है जब जिंगली कुछ-कुछ भरा है उसलत में तो आप लोग को सौश्राओं कि आज के वीडियो में वहीं दिखा देता हूं कि एसाद जिंगल सब्सक्राओं तो चलिए वीडियो में बने रहें आप लोग को दिखाने जा रहा हूं और आज मैं उसे काटूंगा और फिर उसी का आज सब्जी भी बनाना है तो यहां पर जो एरिया है छोटा सा उसी में देखिए यहां भी है लत और फिर इधर भी है जो कि गिर गया है इसके सारी यहां पर दिवाल में था तो यह रहा जिंगली का लत और देख सकते हैं जिंगली देखिए कितना बड़ा है ये लद सही से नहीं था जिस कारण से देखिए जिंगली किस तरह तेड़ा मेढ़ा हो चुका है ये कम से कम इसकी जो लंबाई है तो आप लोग देख सकते हैं एक हाथ के असपास यानि कि एक हाथ से भी बड़ा ये जिंगली है तो जिसका सब्जी बनाना कम से कम तीन से चार जिंगली फरा है और एक देख सकते हैं वैंने हाँ पे काट के रखा है तो कापी अच्छा खाने हम लगता है दोस्तों तो आज जो है इसका सब्जी बनेगा तो चलिए देरना करते हैं इसे काटते हैं तो मेरे पास है यह चाकू और देख सकते हैं यह जिंगली का जो है इसी कार्टे में इस परकार से ताकी लग जो है लग में भी इफेक्ट ना परें और यह हां तो यह तो डिया तो देख सकते हैं मेरे पास दो जिंगली अभी मैंने दो जिंगली उससे तोड़ा जिसका आज सब्जी बनेगा बड़ा अच्छा लगता है खाने में और यह जो है इसका साइड जो है एक हाथ से काफी बड़ा है इसकी अभी खिचा है यानि कि जड़ा यह भी नहीन हुआ है और फिर और यह जगाल अगा जहां से मैंने कलब्ट तोड़ा हुआ था एक छोटासा जिंगली वह भी दिखा जिखा देता हूं आज के वीडियो में यही था और फिर अभी बरतंदतन मांच के थोड़ा दिर में खाना पिना बनाएंगे तो अगर चैनल पर नहीं होत चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा ताकि ऐसे वीडियो आप लोग को परते एक दिन मिल सके तो मिलते हैं नए ब्लोग वीडियो के साथ तक लिए जाहिए जाय महरत